नमस्कार मेरे प्यारे किसान भाईयों इस वीडियों में आपके लिए बहुत जादा अच्छी जानकारी देने वाला हूं इल्लियों के बारे में सब से पहले यह देखना है हमको दवाई क्या करते हैं दवाई एक बारी तो काम करेंगी इल्लिया ठीर तूर या तो आपको लगेगा कि थेपरे हमारी मॉंग में भिंडी में और नुक्सान पहुचा ती और इनकी दवाई काफी महंगी भी आती हैं और इनको लगाते लगाते हम ज्यादा परेशान है तो चलिए किसान वाईयो यह आपके लिए सब प्रावलम दूर होने वाली है इसके बारे में आज जानते हैं डिटेर में और भासा जो हम यूज करेंगे बुलकु सुद्ध भास हमारी तितिली नुमा कीड़ा उसको बकट्रों जानते हैं यह थो इससे पहले किसान वाईयो आपने पर निकलने के जैसे यह प्यूपा है हमारा यह निकलेगा जो आप इसमें देख रहे हो यह हमारे जो प्यूपा स्में ओटोमेटिकी बण है यह सूखने के बाद यह उपर अपनी ऊपर यह यह एक जाल बिचा लेता हुआ उसमें यह बंद और बंद बाए नज्कुलता अपने पर यह जान लिए जैसे आप इस समय जो स्थ आख रही हो यह उड़ रही है यह तो स्थ ऌफर चाहले तो यह हमारा कोई बैस्क कीट यह कोई नुक्सम पहुचाने वाला कीट नहीं है कीट कौन सा यह वाला कीट है यह हमारा बैस्क कीट है इसकी जो आखे भी देख रहे हो बिलेक कलर की आगे ऐसी हमारी प्यूपा में देख रही है तो यह क्या होता यह कांचरी होती है जो सापकी कांच पहुंचाई अगर इसको आपने कैसी भी फसा लिया तो आप पकड़ सकती हो जैसे कि मैंने इसमें दबाई से यह थोड़ा बेऊस्टा हो गया तब यह समझ में आया मतलब पकड़ लिया मैंने नहीं हाथ नहीं आते हैं सेज तो किसान भाईयों यह क्या है कि यह बैसक कीट है तो यह प्यूपा में से हमारा क्या है बैसक कीट निकला अब यह निकलने के बाद क्या है कि एक दिन तो गूमता है इसमें नर्मादा भी होते हैं किसान भाईयों तो कुछ हमारे बैग्यानिक जो बताते हैं उनके बारे में भी बात करेंगे पहले इसको जानते हैं तो यह जारों लंग गोमता है तो ये अरी यारी, वसल देखता है याप पिले-रगी वसल देखता है तो यह पीले रंग पर कुछ ज्यादा करसित होते हैं और अर्य मुँझ रंग पर तो अरे रंग के पैसर ही जैसे आप बिंडी में देख रहे हो इस समय इसकी पलंदी प्लत पत्यां में थिरी पत्या फ़सद मिंदी पत्या के जाहें में। अब इन अण और यू होता क्या है किसान वाईयो सब्से पहले हम जानते हैं यह अंडे देता कैसे है तो हमने यह जान लिः पीवार में से बैस कीट में से यह वह तितली तितली मान लिजिए ऐब झारी भी खैut पर तो ऐसे देता है आराम से और देखो मक्य की भसल पर आप देख लीजिए पूरा गुच्छा करके यानि गुच्छा नुमा करके अंडे दे दिया इसने और हम इन अंडों पर या इतल तिदली जो उड़ती इन पर गौरी नहीं देते हैं कि यह क्या कौन सा कीड़ा उड़ बिंडी के भी पत्ते बीच में दे देते हैं और उन से अगर गौर से देखोगे तो इसमें इल्लिया बनना शुरू हो गई है बहुत चोटी चोटी बारिक इल्लिया शुरू होती है जब एक पत्ती पर यह 100 अंडे देता है तो यह सोच लिजिए वह 100 अंडे से जब इल्लि है इसने पूरे पोधे को खा लिया टुरंत खाने बाद ये पड़ी हो गई है यह तो बहुत बारिक होती है सुरूवात में तो अपको दिखाईंगी निहीं लग़शी होती है जितनाशっと बड़ी होती है जह जीतना घुक्श्च ही इल्लिया मर गई लेकिन वह बैसके कीट क्या होता है वह द्वारा अंडे दे जाता है फिर वह दूसरी इल्लिया आजाती है हमको लगता है कि वह मरी नहीं है तो फिर यह क्या होता है कि यह तितलिया जो खा जाती है मतलब जो इल्लिया ज्यादा खाना खाका के बड़ी हो जात अपने धीमे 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 धीवले ज्ञादियों की जाद करते हैं। इसके बाद वूए डीजा बसक्ति आपनी एपनी फॉं में जाते हैं,u में अब अब स्के बाद की रात ख्रतों आए-पनी फंसराक हो लेखन livres, उने उनकोल ऊसे पहले उनके पाष जाते हैं या तो सबसकते हैं या उसमें अंदर घुश जाते हैं तो वह सारे लुए गने को वह अचछी तकनीकी निकाली है वह इसलिए निकाली है इसी को जानते हुए निकाली और तो किसान मैंने आपके लिए पूरी डेटेल में बहुत कुछ बताने की कोसिस ही अगर आप से समझोगे तो अगर आपके खेत में एक दो byask कीट उठना लगे यानि एक दो बैस के गीट अगर उड़ रहा है तो यह सोच लीजिए कि आपके जगए जगए वह अंडे दे रहा है पहली बात तो यह है कि आपके इलिया वह जमा कर रहा है खेत में जगए-जगए अंडे द पास तो आपने देखा होगा किसान वाई यह कुछ समय के लिए जो इल्लिया हमारी बंद सी हो जाती है दिखती नहीं है वह यही कारण होता है कि वह प्यूपा में चला जाता है तो किसान भाई यह मैंने पूरी वीडियो आपकी पूरी महनस से बनाई है कहीं पर कोई फोटो म लेने थे पूपा भी ढूड़ने थे उसके बाद मुझे अंडे भी ढूड़ने थे तो यह सारा कुछ टाइम लगा तो इस चैनल को प्लीज सस्क्राइब करके रखें और साथ में बेल भी दबा दें ऐसी मेरी वीडियो आती रहेंगे वीडियो अच्छे लगे तो लाइक क करें सब्सक्राइब करें थेंक्यू नमस्कार